दुनिया में सैकड़ों ऐसे उधरन हैं जिन्होंने अखंड मेहनत और अपने सामर्थ के बल पर दुनिया में अपने नाम को सार्थक सिध्ध करके दिखाया और अपनी एक नई पहचान बनाई जिसका लोहा आज पूरी दुनिया मानती है इनमें सबसे पहला नाम आता है दुनिया के सबसे धनी ब्यक्ति श्रीमान विल गेट्स का विल गेट्स का नाम दुनिया में कोई नहीं जानता आपको बता दें कि विल गेट्स का वास्त्विक पूर्ण नाम है विलियम हिंदरी ग कम्प्यूटर प्रोग्राम लिखा जिसका नाम टिकटो टैग था तथा इसका प्रयोग कम्प्यूटर के खेल खेलने हे तो किया गया विल गेट्स इस मशीन से बहुत अधिक प्रभावित थे तथा जानने को उच्छुख थे कि यह सौप्ट वेयर किस तरह से काम करता है एक बार क्या हुआ कि उनके कॉलेज प्रबंधन ने उन्हें कम्प्यूटर सेंटर कॉर्पोरेशन द्वारा ओप्रेटिंग सिफ्टम में ही रखी खाम्यों के लिए एक महीने तक प्रतिवन्धित कर दिया इस समय के दौरान उन्होंने अपनी मित्रों के साथ मिलकर CCCE के सौप्ट वेयर में हो रही कम्यों को दोर कर लोगों को प्रभावित किया तथा उसके पश्चात वैं CCCC के कार्याले में निरंतर जाकर विभिन प्रोग्रामों के लिए सोर्स कोड का अध्यन करती रहे और यह सिलसिला 1970 तक चलता रहा इसके बाद मात्र 17 वर्ष की उम्र में उन्होंने अपने मित्र एलन के साथ मिलकर ट्राम्फ डाटा ओ नामक एक उपकरम बनाया जो इंटल 8800 प्रोसेसर इंटल 808 प्रोसेसर पर आधारित यातायार काउंटर यानि की ट्रैफिक काउंटर बना प्रिवोग मिलाया गया इसके पश्चात उन्होंने इंटल 888 यानि 8080 चीप बनाया तथा यह उस समय का ब्यक्तिगत कंप्यूटर यानि की पर्सनल कंप्यूटर की अंदर चलने वाला सबसे वहन योग चीप था इसके पश्चात विल गेट्स को यह एहसास हुआ कि समय द् ने स्वेम की कंपणी की शिरुवात करनी चाहिए यह शुब आउसर आया वर्स 1976 में जब विल गेट्स ने माइक्रो इंस्टूमेंटल एंड टेलीमेट्री सिस्टम का नाम बदल कर माइक्रो सॉप्ट नाम से रेजिस्टर करवाया इसके बाद उन्होंने कुछ समय तक IBM के स शिखर तक पहुँचे और आज वो बारह सो पचास लाख डॉलर की मकान में रहते हैं और उनकी कंपनी का सालाना रिवेन्यू लगभग 85.32 विलियम यूसडी है जो पूरे बिश्व में नंबर एक पर है यह थी विल गेट्स की सफर की कहानी कैसे विल गेट्स जीरो से हीरो बने कोर्परेट न्यूज डेस्क से अभिश्यक की रेपोर्ट